व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to our channel simplified banking. आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे नेशनल सेविंग्स के प्राइस बॉन्ड्स की। हम इस वीडियो में बॉन्ड से रिलेटेड हर चीज बताएँगे, जैसे कि इन बॉन्ड्स की डिनोमिनेशन, इनकी ड्रॉ डेट्स, इनकी इनामी रकम, ये ड्रॉ कैसे होता है वगैरह। जहाँ तक डिनोमिनेशन की बात की जाए तो प्राइस बॉन्ड जो कि अनरजिस्टर्ड कैटेगरी में फॉल करते हैं उनमें 100, 200, 750 और 1500 के बॉन्ड शामिल हैं। हर बॉन्ड का ड्रॉ हर क्वार्टर में एक दफा होता है, यानी कि साल में हर बॉन्ड के चार ड्रॉ होते हैं। इन ड्रॉज का स्केड्यूल हर साल नेशनल सेविंग्स की तरफ से जारी किया जाता है और ये ड्रॉ हर महीने की पंद्रह तारीख को होता है। आप लोग अपनी स्क्रीन पे 2022 का Draw Schedule देख रहे हैं। कल 15 अप्रैल को 750 वाले बॉन्ड्स का कराची में ड्रॉ होगा। इसके बाद इसका अगला ड्रॉ जुलाई में लाहौर में होगा। इसी तरह 2022 का आखिरी ड्रॉ क्वेटा में अक्टूबर के महीने में होगा। इसी तरह तमाम बॉन्ड्स का स्केड्यूल आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है। दूसरी कैटेगरी में आपको रजिस्टर्ड प्राइस बॉन्ड का स्केड्यूल नजर आ रहा होगा, जो कि पच्चीस हजार और चालीस हजार वाली डिनोमिनेशन में अवेलेबल होते हैं। इनके बारे में डिटेल वीडियो भी मैं अपने चैनल पे डाल दूँगी, सो आप काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलें अब बात कर लेते हैं इनामी रकम की। सौ वाले बॉन्ड का पहला इनाम सात लाख, दो सौ वाले का पहला इनाम साढ़े सात लाख, साढ़े सात सौ वाले बॉन्ड का पहला इनाम पंद्रह लाख और पंद्रह सौ वाले बॉन्ड का पहला इनाम तीस लाख रुपया है। अब अगर इनके सेकंड प्राइज की बात करें तो सौ वाले बॉन्ड की इनामी रकम दो लाख, दो सौ वाले की ढाई लाख, साढ़े सात सौ वाले बॉन्ड की इनामी रकम पांच लाख और पंद्रह सौ वाले का दूसरा इनाम दस लाख रुपया होता है। अब बात कर लेते हैं इनके तीसरे इनाम की। तो 200 वाले बॉन्ड का तीसरा इनाम हजार रुपया, 200 वाले बॉन्ड का तीसरा इनाम बारह सौ पचास रुपए, साढ़े सात सौ वाले इनाम का तीसरा नौ हजार तीन सौ, जबकि पंद्रह सौ वाले की तीसरी इनामी रकम अठारह हजार पांच सौ रुपया होती है। प्राइस बॉन्ड्स के मैकेनिज्म को समझने के लिए आपको open period and shut period के समझने की जरूरत है। किसी भी बॉन्ड की कुरानदाजी के बाद एक महीना उसकी सेल के लिए ओपन होता है। ये उस बॉन्ड का ओपन पीरियड कहलाता है। जैसे कि कल साढ़े सात सौ वाले प्राइस बॉन्ड का ड्रॉ होगा तो 15 अप्रैल से लेके 15 मई तक ये साढ़े सात सौ वाले बॉन्ड का ओपन पीरियड है और इस पीरियड में लिए गए बॉन्ड जुलाई में होने वाले ड्रॉ में इनाम के अहल होंगे।
इसी तरह 16 मई से लेकर 14 जुलाई तक साढ़े सात सौ वाले बॉन्ड का शट पीरियड होता है और इस पीरियड में लिए गए फ्रेश बॉन्ड जुलाई वाली कुरानदाजी के लिए अहल नहीं होंगे, जबकि अक्टूबर वाले ड्रॉ में ये बॉन्ड कुरानदाजी के लिए अहल होंगे। I think अब आपको बॉन्ड्स की ओपन एंड शट पीरियड की समझ आ गई होगी और अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलते हैं अब इस वीडियो के सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट की तरफ। तमाम ड्रॉ नेशनल सेविंग्स की कमेटी की सुपरविजन में होते हैं और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान इस पूरे अमल को फैसिलिटेट करता है। ये तमाम draw hand operated draw machines के थ्रू होते हैं, जिनकी manufacturing and maintenance heavy mechanical complex Taxila करता है। जो भी नाम निकलता है उनको बयक वक्त चार जगहों पर रिकॉर्ड किया जाता है। ड्रॉ स्टेट बैंक के नौ रीजनल ऑफिसेज में होते हैं: कराची, लाहौर, रावलपिंडी, मुल्तान, पेशावर, फैसलाबाद, क्वेटा, हैदराबाद और मुजफ्फराबाद। ये तमाम ड्रॉ जनरल पब्लिक के लोग भी देख सकते हैं। ये hand operated draw machine special बच्चों से ऑपरेट करवाई जाती हैं और ये जितने भी ड्रॉ होते हैं ड्रॉ कमेटी की सुपरविजन में होते हैं, जिसकी नॉमिनेशन नेशनल सेविंग्स की तरफ से की जाती है। इस ड्रॉ कमेटी के छह मेंबर्स होते हैं। एक चेयरमैन, दो मेंबर्स का ताल्लुक central directorate of national saving से होता है, एक मेंबर चैम्बर ऑफ कॉमर्स से होता है, एक मेंबर स्टेट बैंक से होता है और एक स्टेट बैंक का सेक्रेटरी होता है जिसका ताल्लुक स्टेट बैंक के प्राइस बॉन्ड सेक्शन से होता है। ये ड्रॉज इंतहाई शफाफ तरीके से होते हैं क्योंकि ड्रॉ के वक्त कमेटी के तमाम मेंबरान मौजूद होते हैं जो इस बात को यकीनी बनाते हैं कि तमाम hand operated draw machines properly operate कर रही हैं। हर ड्रॉ से पहले चार मशीन्स की अवेलेबिलिटी को यकीनी बनाया जाता है और इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से इन मशीन्स की फिटनेस सर्टिफिकेट भी लिए जाते हैं। तमाम जीतने वाले नंबर्स इस हैंड ऑपरेटेड ड्रॉ मशीन के थ्रू निकाले जाते हैं। कि मैंने पहले ही आपको बताया था कि ये मशीन्स टैक्सिला कॉम्प्लेक्स से मंगवाई जाती हैं और हर ड्रॉ से पहले एटलीस्ट पांच मशीनें अरेंज की जाती हैं, जिनमें से चार मशीनें ड्रॉ के लिए यूज की जाती हैं और एक मशीन को एज अ बैकअप रख लिया जाता है। हर ड्रॉ से पहले जनरल पब्लिक से लोगों को मशीन की चेकिंग के लिए बुलाया जाता है। पहले और दूसरे नाम की कुरानदाजी चार डिफरेंट मशीन्स पे की जाती है और 200 वाले बॉन्ड की कुरानदाजी जिसकी दूसरे इनाम में पांच प्राइजेस होते हैं उसके लिए तीन मशीनें यूज की जाती हैं। हर 25 इनामों के बाद स्पेशल चाइल्ड को रिप्लेस कर दिया जाता है।
अगर कोई डुप्लीकेट नंबर आ जाए तो उसको रजिस्टर पर नोट किया जाता है और उसको नल एंड वॉइड तस्लीम किया जाता है, यानी कि वो डुप्लीकेट नंबर सिर्फ एक बार ही इनाम का हकदार होता है और फिर दोबारा से नया इनाम निकाला जाता है। जैसे ही इनाम निकालने का अमल मुकम्मल होता है, ड्रॉ के रिजल्ट्स को असेंडिंग ऑर्डर में करके उसको रीचेक किया जाता है। तमाम नंबर्स PB forty two register जिसमें तमाम निकलने वाले नंबर्स का रिकॉर्ड रखा जाता है, उसके तमाम मेंबर्स उसको साइन करते हैं और तमाम रिजल्ट्स की कॉपीज उसी वक्त नेशनल सेविंग से शेयर कर दी जाती हैं, जिसके बाद ये रिजल्ट पब्लिक हो जाता है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी।